है हैं है दोस्तों तिकी टिकी में ऎकड़ पास से क्षिश सो रहते हैं आज हम बहुत यु नीक सा बेगान का रायता बनाने जा रहे हैं आपने बुंदी का रायता प्यास का रायता ट्राइब आज हम आपको बैंगन का राइता बनाना उसके लिए हमें सबसे करिले चाहिए बैंगन करी पत्ता सुकी लाल मिर्ची भरी धनिया और दही शाथ में नमक पीशिरी चीनी राइ राइ खल्दी तो हम बैंगनका राइता बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हमने ब क्योंकि पेसे करें गैडिक अपनी घर प्रता में तो यह सब्सक्रीक या रिल्दो ह्यां जाए हैं ,श़ कर दूद्धन हैं,, तो हम गैस पे कराई रखेंगे उसमें हमने एक चमंज तेल डाल राए है है रिफाइंन तेल जो भी आप तेल खाते हैं आप जीज ही तेल गरम होता है हम इसमें लाल मिच दालेंगे दो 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 पीज करें दाल देंगे और साथ में इसमें एक चमबज राई डालेंगे करेंचे खात राए नशर रधा करेंगे लेघा घले जालेज अग में देन्सकारिप्सब्स रहे जालें है किया क्रेा ह Marshakचेशित जालेज maneira करेंगे लेज़ों को कश ब अब हम लेंगे सोक तोने बैंगें तो इसको हम धकन लगाएंगे और गयाज को सिंग कब देंगे और दो मिलाचे लें इसको फड़ा सोक तोने लेंगे यह मिच्टो चेक कर लेतें यह 5 मिनट से पखेंगे तो इसके मिच्टो नमक दानेगे आदा चमस नमक कर देंगे आदा चमस नमक कर देंगे और फोड़ चमस खल देंगे इसको बैंक दो मिनकार चिपाने नमक दिक तयारे देंगे यह हमारे बैंगल पक्के तयार हो गए अब इस्टों पास्ट मेंट के लिए खंडा करने के लिए रखेंगे गैस को बंद करें उस्टे बाद में इसको मत्य वेज़ई में मिलाएंगे अब हमने जो बैंगल की सबजी तयार करी ती उसको मिसमें मिक्स करेंगे इसको में अच्छे सी ला लेंगे और इसी के साथ साथ हम इसमें तीन चोटला चम्मज पीसीवी चीनी डालेंगे एक दो तीन इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसका बहुत सुन्दर कलर आता है क्योंकि हमने बैंगन में अच्छे साथ में हलकी सी हल्दी डालेती पीसी इचीनीय मिष्टले डालते ताक्या जल्ले से मिक्स हो जाए यह देखिए बैंगन का राइता बनके तयार हो प्या है आपको यह पसंद आता है तो आप प्लीज इसको लाइक करें आप इसको सेर करें और आप इसको सब्स्रा करना ना भूलिये फिर दुबारा से मिलते हैं आपको आपके साथ में एक और नहीं दिश्ट के साथ में बाई